Hello everyone and welcome back smart bikers. Friends, आज मैं आपके लिए update लेके आया हूं upcoming scooter TVS iQube ST। So friends, अगर आप प्लान कर रहे हैं TVS iQube या TVS iQube S को लेने का, तो आप अपना डिसीजन चेंज कर दीजिए, बिकॉज आने वाला है बहुत ही अच्छी रेंज के साथ new TVS iQube ST। दोस्तों ST में आपको काफ़ी अच्छा रेंज मिल जाएगा, स्पीड मिल जाएगी, उसी के साथ साथ आपको fast charging मिल जाएगी। तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं, बट उससे पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। सो फ्रेंड, सबसे पहले हम बात कर लेंगे यहाँ पर रेंज की। तो यहाँ पर आपको new TVS iQube ST में जो रेंज मिलने वाली है वो आपको मिल जाएगी 145 किलोमीटर की, दोस्तों 145 किलोमीटर की। वहीं आपको जो पुराने वाला TVS iQube है या जो अभी लॉन्च हुआ है टी जो अभी लॉन्च हुआ है TVS iQube S, वहाँ पर आपको 100 एंड 105 की रेंज मिलती है, बट आपको ST में मिलती है 145 किलोमीटर इन सिंगल चार्ज। अब हम बात कर लेंगे यहाँ पर टॉप स्पीड की। तो टॉप स्पीड आपको सेम मिलती है 80 किलोमीटर पर आवर, बट दोस्तों यहाँ पर आपको fast charging मिल जाती है। दोस्तों iQube 5 आवर्स में चार्ज होता था, जो S आया है iQube S वो 4 आवर्स 30 मिनट्स में चार्ज होता था, बट यहाँ पर जो new TVS iQube ST आने वाला है जिसकी बुकिंग स्टार्ट हो गई है दोस्तों, ये आपको मिल जाएगा 4 आवर्स में। कंप्लीट 4 घंटे में आपका स्कूटर फुल चार्ज हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों इसके 4 कलर आने वाले हैं जो काफ़ी अच्छे हैं। मैं आपको चारों के चारों कलर बता देता हूँ। यहाँ पर है स्टारलाइट ब्लू, उसके बाद है यहाँ पर जो next colour titanium grey matte, then जो थर्ड वन है कोरल सैंड ग्लोसी, देन जो लास्ट वन है copper bronze matte. So friends, TVS iQube ST में आपको फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है विद टच। सो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको बताया था S में आपको स्विच मिलता है, आप स्विच से ऑपरेट करते हो, तो यहाँ पर आपको फुल्ली टच वाला यहाँ पर कंसोल मिलने वाला है। सो बेसिकली आपका टैबलेट की तरह वर्क करेगा, बिकॉज 7 इंच का इसका स्क्रीन है जो काफ़ी अच्छा लग रहा है दिखने में। फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एलेक्सा इंटीग्रेशन मिल जाएगा, रिमोट व्हीकल मिल जाएगा, कीलेस अनलॉकिंग मिल जाएगी। सो फ्रेंड्स, आप अपने स्कूटर को रिमोट से स्टार्ट कर पाएंगे, उसी के साथ साथ यहाँ पर ऐप से भी स्टार्ट कर पाएंगे। सो ओवरऑल काफ़ी अच्छा यहाँ पर एक पैकेज मिलने वाला है इलेक्ट्रिक सेगमेंट में। गुड रेंज, अच्छा खासा speed, fully digital instrument cluster with touch screen. उसी के साथ साथ दोस्तों यहाँ पर आपको सेटिंग्स मिल जाएंगे जो काफ़ी कन्वीनियंट होंगे आपके लिए। इजीली आप अपना स्मार्ट एक्स कनेक्ट से मोबाइल कनेक्ट कर पाएंगे TVS iQube ST से, जो काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क भी करता है। जैसे कि ऑलरेडी जिन लोगों ने एंटॉर्क का यूज़ किया है स्मार्ट एक्स कनेक्ट, उसी तरीके से ये वर्क करने वाला है। दोस्तों यहाँ पर आपको मिल जाएगा Touch screen functionality, play music, उसी के साथ साथ दोस्तों सोशल मीडिया नोटिफिकेशन। तो ये एक प्लस पॉइंट है कि आपको यहाँ पर पूरा मोबाइल फ़ोन वाला फील मिलने वाला है इसके क्लस्टर में। फ्रेंड्स प्लस पॉइंट है यहाँ पर आपको 32 लीटर का अंडर सीट स्टोरेज मिल जाएगा with USB charger point. So friends आपके दो बड़े हेलमेट आ जाएंगे, जो आपको स्पेस मिलता था टीवीएस जुपिटर 125 में, वही सेम स्पेस मिलने वाला है आपको electric scooter TVS iQube ST में। तो ये एक बहुत ही बड़ा चेंज है because electric segment में आपको अंडर जो के स्टोरेज है, जो आपका बेसिकली अंडर सीट स्टोरेज है, वो इतना बड़ा नहीं मिलता है because वहाँ पर बैटरी इतनी उस तरीके से बड़ी रखी गई है। बट यहाँ पर बैटरी को ऑप्टिमाइज किया गया है, रेंज बढ़ा दी है और आपका जो बूट स्पेस है वो काफ़ी बढ़ गया है। तो दो हेलमेट आराम से आ जाएंगे। उसी के साथ साथ दोस्तों यहाँ पर एक ड्रॉबैक है कि आपको अभी भी जो यूएसबी चार्जर है वो अंडर सीट स्टोरेज मिल जाता है। दोस्तों हम बात कर लेंगे यहाँ पर बेसिक से अदर फीचर की। तो यहाँ पर आपको सिक्योरिटी अपग्रेड्स मिल जाते हैं, परफॉर्मेंस अपग्रेड्स मिल जाते हैं, कंटिन्यूस फीचर अपग्रेड्स मिल जाते हैं। दोस्तों ये सब फीचर्स आने के बाद ही पता लगेगा कि किस तरीके से वर्क करता है। फ्रेंड्स आपको यहाँ पर OTA update मिलेगा जो कैपेबिलिटी रखता है कि आपको होम जैसा comfort देने के लिए। सो बेसिकली ये कनेक्टिविटी रहेगी आपके स्कूटर में कि किस तरीके से आप अपने स्कूटर से मैनेज कर पाएंगे एलेक्सा भी। तो दोस्तों ये आने के बाद ही पता लगेगा, जैसे स्कूटर आएगा मैं आपको डेफिनेटली इसका डेमो दूंगा। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर रिवर्स एंड फॉरवर्ड मोड मिल जाता है। अगर आपने हैवी वेट लोड किया हुआ है अपने स्कूटर पर तो आपको रिवर्स करने में प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। उसी के साथ साथ दोस्तों यहाँ पर बताया जा रहा है जो इसका इकोनॉमी रेंज है वो 145 किलोमीटर का होगा और 110 किलोमीटर का पावर मोड होगा। इसका जो बॉडी वेट है वो 28 केजी का बताया जा रहा है। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाएंगे, रेयर में आपको adjustable hydraulic twin tube shock absorber मिल जाएंगे। 157 mm का आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाएगा जो काफ़ी सही है इस सेगमेंट में, एंड 770 mm की सीट हाइट मिल जाएगी जो काफ़ी कंफर्टेबल होने वाली है इवन फीमेल राइडर्स के लिए भी। फ्रंट में आपको डायमंड कट एलॉय मिल जाता है विद डिस्क, वहीं रेयर में आपको ड्रम ब्रेक मिलेगा with hub motor. So friends यहाँ पर बात कर लेंगे टेक्निकल स्पेसिफिकेशन की। तो यहाँ पर आपको ट्रैक्शन मोटर टाइप मिल जाता है BLDC hub mounted, जो आपको पीक पावर देता है 4.4 किलोवाट का और रेटेड पावर है 3 किलोवाट। सो बेसिकली जब आप दो लोग बैठेंगे तो ये पीक पावर पे वर्क करता है और जैसे ही आप हाई आरपीएम पे रखेंगे, बेसिकली अगर आप इसको रेस देंगे तो ये 4.4 पे चला जाएगा, बट आपको मिलता है 3 किलोवाट का मोटर। दोस्तों यहाँ पर आपको रेटेड टॉर्क है 33 एनएम। तो दोस्तों ये काफ़ी अच्छा है, आपको काफ़ी अच्छा पिकअप मिलने वाला है इस स्कूटर में। फ्रेंड्स यहाँ पर आपको लिथियम लियोन बैटरी मिलने वाली है 4.56 किलोवाट की। दोस्तों ये जो बैटरी है यहाँ पर बढ़ा दी गई है पिछले वाले दोनों आई क्यूब से, वही एक रीज़न है जहाँ पर आपको रेंज ज़्यादा मिल रही है। फ्रेंड्स आपको यहाँ पर फुल्ली एलईडी सेटअप मिलता है, एलईडी हेडलाइट मिल जाती है, एलईडी टेल लाइट मिल जाती है, टर्निंग इंडिकेटर में भी आपको एलईडी बल्ब मिलता है जो बहुत ही ड्यूरेबल होता है। सो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, बिकॉज यहाँ पर upcoming TVS iQube ST की फुल डिटेल दी गई है आपको। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ और comment जरूर करें। फ्रेंड्स वीडियो को मैं एंड करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.